नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। बाबरी मस्जिद विध्वंस मामले में 28 साल बाद आज फैसला आएगा। इस मामले में लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, उमा भारती, Kalyan Singh समेत 32 आरोपियों पे लखनऊ की सीबीआई अदालत में मामला चल रहा है, जिस पे आज फैसला आना है। लेकिन पांच ऐसे आरोपी रहेंगे जो फैसले के समय कोर्ट में मौजूद नहीं रहेंगे। इसमें सबसे ऊपर नाम है बानवे साल के बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी का। बताया जा रहा है कि उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है। इसी तरीके से Kalyan Singh का भी स्वास्थ्य गड़बड़ चल रहा है। उमा भारती कोरोना पॉजिटिव हैं, इसलिए ऋषिकेश एम्स में हैं और मुरली मनोहर जोशी भी उम्र अधिक होने की वजह से बताया जा रहा है कि कोर्ट नहीं पहुंचेंगे। इसके अलावा दो और नाम है, रामचंद्र खत्री और सुधीर कक्कड़। ये भी कोर्ट नहीं पहुंच पाएंगे अलग-अलग दिक्कतों की वजह से। तो अब खबर ये आ रही है कि इसके बावजूद चाहे तो कोर्ट फैसला सुना सकता है। कोर्ट के सामने दो ऑप्शन है, यदि वो सभी आरोपियों को छोड़ता है तब तो फैसला देने में कोई दिक्कत ही नहीं है, वो फैसला दे सकता है, वो वहाँ पे मौजूद रहे या न रहे। और यदि वो उनको दोषी ठहराता है तो फिर उस केस में क्या किया जाता है कि चाहे तो कोर्ट फैसले को टाल सकता है या फिर फैसला दे सकता है, और जो मौजूद वहाँ पे नहीं रहेंगे उनके लिए तुरंत वो वारंट जारी कर देगा। वारंट जारी करते ही उनके लिए फिर जो है आगे का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो अब देखना ये है कि आज कोर्ट क्या फैसला सुनाता है, क्योंकि मान लीजिए कि मौके पे मौजूद नहीं है, कोर्ट में मौजूद नहीं है, तो उनके लिए एन बी डब्ल्यू जारी हो जाएगा, नॉन बेलेबल वारंट का जिसको कहते हैं, और फिर वो आ जाएंगे, कोर्ट में आ जाएंगे, उनको कोर्ट में पेश किया जाएगा। सब कुछ डिपेंड करेगा कि उनका हेल्थ कैसा है, क्योंकि मान लीजिए मान लीजिए कि एन बी डब्ल्यू जारी भी किया जाता है, इसके बावजूद यदि कोर्ट में पेशी की हालत में वो नहीं है तो फिर वकील जो है एप्लीकेशन लगाता है कि ये एन बी डब्ल्यू रद्द किया जाए, क्योंकि वो पेशी पेश होने की स्थिति में नहीं है। खैर वो लीगल और कानूनी प्रक्रिया है, वो पूरी होती रहेगी। बहरहाल महत्वपूर्ण बात ये है कि आज 28 साल बाद फैसला आएगा कि उस विध्वंस के लिए कौन जिम्मेदार है, कौन दोषी है। सबकी नज़र कोर्ट की तरफ लगी हुई है और देखते हैं कि क्या फैसला आता है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना।